एक हरा भरा जंगल था, उस जंगल में सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे, उस जंगल में जिराफबे रहता था, जो एक दूसरे की चुगली करके उन्हें आपस में लड़ा देता था, उसे दूसरे जानवरों की चुगली करने में बहुत मज़ा आता था, एक दिन उसकी मु अरे बंदर बाई केसे हो पड़े कुछ नजर आ रहे हो क्या बात है मुझे नहीं बताओगे मैं अपने तोस्त करगुष से मिलने जा रहा हूँ इसलिए खुश हूँ हम दोनों जब मिलते हैं तो बहुत मस्ती करते है अच्छा कल मुझे तुम्हारा एक दोस्त मिला था वो बोल रहा था कि बंदर से दोस्ती करने का कुछ तो फाइदा हुआ मुझे कुछ करनी ही नहीं पड़ता आराम से लेट रहता हूँ और बंदर मुझे पेट से फल थोड़ थोड़ कर खिलाता रहता है मैं जो बोलता हूँ वो सब कुछ करता है और तो और उसने ये भी बोला था कि इतनी लंबी पूचवाला मेरा दोस्त हो ही नहीं सकता अच्छा उसने ऐसा कहा मैं तो उसे अपना सबसे अच्छा दोस्त मानता था और वो मुझे अपने फैदे के लिए इस्तेमाल करता है मुझे उसने लंबी पूचवाला बोला उसने अपने कान देखे है कभी कितने बड़े बड़े होती है हाती जैसे हाती से याद आया कि मुझे हाती बाई को मिलने जाना था किसे काम से बंदर बाई अब मैं चलता हूँ देखो ये बत करगोश को मत बताना कि मैंने तुम्हें ये सब बताया है इतना बोलकर जिराफ मुस्कुराता हुआ वहां से निकल जाता है कुछ दूर चलने के बाद उसे नदी में हाथी नहाता हुआ दिखाई देता है जिराफ सीधा हाथी के पास जाता है और बोलता है की अरे कैसे हो हाथी बाई आज बड़े रगड रगड कर नहाया जा रहा है कुछ कास बात है क्या कास बात तो है क्योंकि अज मेरी और रानी की शादी की पहली साल गिरा है इसलिए आज मैं रानी को अपने साथ कही गूमने के लिए ले जाना चाहता हूँ उसे गूमना फिरना बहुत पसंद है फिर मैं उसे ताजे ताजे गन्ने खिलाने लेकर जाओंगा शादे की साल गिरा बहुत-बहुत मुबारक हो पर रानी आज कुछ खुशी से नहीं दिख रही थी वो मुझे मिली थी रास्ते में वो तो बोल रही थी कि कैसे मोटे, काले और बड़े हाती से मेरी शादी हो गई उसे तो कोई हटे-कटे और फुतिल दिखने वाले से शादी करनी थी शायद उसका हाश्रा घोड़े-बाय की तरफ था पूरे जंगल में एक वो ही थे फुतिला और हटा-कटा मुझे क्या, मैं क्यों फड़ू तुम दोनों मिया बीवी के बीच में अब मैं चलता हूँ, काफी देर हो गए तुमसे बात करते-करते जिराफ के जो मन में आया, वो बोल कर वहां से चला जाता है पर हाथी बहुत गुस्से में था वो नहाने के बज़ाई अपने उपर डेर सारे कीचर लगा लेता है रानी मेरे बारे में कितनी गलत सोचती है वो मुझे मोटा बड़ा केसे बोल सकती है मेरे सामने तो बहुत प्यार दिखाती है और पीछे मुझे तो लगता है कि उस गोडे से उसका कोई तो छक्कर नहीं चल रहा शायद हो सकता है वह जिराफ पूरे जेंगल में एक दूसरे की चुगले करने में लगा था ऐसे ही वह रानी हाती के पास चाकर उससे हाती की चुगले कर देता है रानी बेहन सालगिरा बहुत बहुत मुबारक हो अब तुम पूछोगे कि मुझे कैसे पता है तुम्हारा सालगिरा के बारे में क्योंकि मुझे आभी नदी पर हाती बाई मिले थे उन ही ने बताया मुझे तोड़ा गुसे में लग रहे थे फिर भी मैंने उनसे पूछी ही लिया उनकी नाराजी का कारण बोल रहे थे कि बट सूरत से दिखने वाली हातनी से मेरी शादी हो गई जब वो चलती है तो पूरा जंगल हिलने लगता है मैंने उनसे कहा था कि रानी बेहन दिल तो बहुत अच्छी है तो वो बोले उसके पस दिल ही कहा है दिल होते तो वो मुझे प्यार नहीं करती क्या वो तो मुझ पर हर वक्त हूकुम ही चलाती रहती है बस उसकी कितनी हिम्मत कि मुझे बट सुरत बोले आनी दो आज उसे घर बताती हूँ फिर अच्छे से जिरफ चुप चाप से सब बोलकर निकल जाता है वहाँ से जब हाते घर पहुंचा है तो हाती और हातनी में खूब लड़ाई होती है पूरे जंगल के जानवर एक दूसरे से बस लड़ते भिड़ते नजर आने लगे ये सब क्या हो रहा है इस जंगल में? इस जंगल में रहने वाले सबी जानवर पहले तो मिलजुल कर रहते थे पर अब क्या हो गया है? जारूर कुछ बात है महिना, गुरिया, तुम दोनों जाकर पता लगाओ आकिर ये सब क्या हो रहा है? ऐसे चिडिया और कव्वा आसमान में उड़कर हर एक पेट पर बैटकर आकिर पता लगा ही लेते हैं आकिर ये सब कौन कर रहा है? और जाकर शेर को बता देते हैं सब अच्चा, तो ये सब उस चुगल को जिराफ का काम है? उसे तो अब सबक सिकाना ही पड़ेगा शेर जिराफ को चोड़ सबी जंगल के जानवरों को अपने पास बुलाता है और उन्हें जिराफ की कर्तूत के बारे में सब बता देता है कि वो एक दूसरे की चुगली करके आपस में ही लड़वा रहा है सबको और वो सबी जानवरों से उसे सबक सिखाने को बोलता है कि सबी जंगल के जानवर छिप जाए जिराफ को ऐसा लगे कि इस जंगल में वो बिलकुल अकेला है सबी जानवर वैसा ही करते हैं जब जिराफ को पूरे जंगल में कोई नहीं दिखता तो उसे लगता है कि सबी जानवर आपस में लड़ने की वज़ा से ही किसी दूसरे जंगल चले गए ये मैंने क्या कर दिया सबी जानवर आपस में मिलकर रहते थे और मैंने उन्हें ही आपस में लड़वा दिया ये टीक नहीं हुआ शायद मुझ सभी को पता चल जाये होगे कि मैंने ही सभी के बीच में लड़ाई करवाई है इसलिए सभी मुझे चोड़ कर चले गए अब मैं बिलकुल अकेला हो गया जिराफ बहुत रोता है तब ही चिपे हुए सभी जानवर बाहर आज़ते है मुझे कुशी है कि तुम्हें अपनी गलती का पच्चताव ना हो गया ये सब हमने तुम्हें सबक सिखाने के लिए ही किया था इसलिए हम सब चिप गए थे अब सभी मुझे माफ कर दो अब कभी भी मैं किसी की कोई चुगली नहीं करूंगा जिराफ को अपनी गलती का पच्चतावा हो गया उसने फिर कभी किसी की कोई चुगली नहीं की